Mere pyare bacho, कैसे हो आप? उम्मीद है सारे बच्चे अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई खूब मन से कर रहे होंगे। कर रहे हैं ना? बहुत अच्छी बात है। ऐसे ही पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। तो चलिए बच्चों, आज हम फिर पढ़ते हैं। आज के alphabet लेटर में पढ़ेंगे डी से थ्री वर्ड्स, ठीक है? तो इसके हिंदी में लिखेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले हमने लिख दिया डी फॉर। आप भी चाहें तो अपने नोटबुक में हर दिन का अलग अलग लिखिए और लिखने की प्रैक्टिस करिए और Learn भी करिए, ठीक है? तो चलिए देखिए, डी फॉर के लिए सबसे पहले फिर से यहाँ डी बनाएंगे और ऐसे कर देंगे तो की हो गया डी फॉर। डी फॉर क्या होता है? डी फॉर डॉग। डॉग के spelling D O G, dog. Dog means, dog means क्या होता है? डॉग मीन्स कुत्ता, ठीक है? तो देखिए ऐसे लिखते हैं कुत्ता हिंदी में। जब आपको हिंदी लिखने आ जाएगा ना और अच्छे से पढ़ने आ जाएगा, ठीक है? तो डॉग मीन्स कुत्ता। सेकंड हमारा वर्ड क्या है? डी फॉर। चलिए फिर यहाँ डी बनाइए, ठीक है ना? तो देखिए डी बनाते हैं। डी फॉर क्या है? डी फॉर डक। डक लिखेंगे अब हम लोग। देखिए स्पेलिंग डी यू सी के, ठीक है? D U C K duck. Duck means बत्तख। डक मीन्स क्या होता है? डक मीन्स बत्तख। बत्तख आप लोग देखे हैं ना? बत्तख एक बर्ड होती है, पक्षी होता है, ठीक है? डक मीन्स बत्तख, ठीक है? और नंबर थ्री क्या है? एक और नंबर थ्री है ना, थ्री वर्ड्स बनाना है। तो डी फॉर डॉल। अब हम लोग डॉल लिखने की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है? तो देखिए यहाँ डी लिख दिए और डी फॉर डॉल। डॉल की स्पेलिंग क्या होगी? D O double L, doll. Doll means, doll means क्या होता है? डॉल मीन्स गुड़िया, ठीक है? ऐसे ही आप लोग भी लिखिए। देखिए यहाँ गुड़िया लिख रहे हैं, ठीक है? गुड़िया हिंदी में गुड़िया ऐसे ही लिखी जाती है। तो D for doll, doll means गुड़िया, ठीक है बच्चों? ऐसे ही आप भी अच्छे से लिखिए। चलिए इसको बार बार लिखिए, जितना ज़्यादा बार लिखेंगे उतना अच्छा से Learn हो जाएगा और लिखने की प्रैक्टिस हो जाएगी और जितना पढ़ेंगे उतना Learn भी हो जाएगा। इन्हीं सब बातों के साथ वीडियो समाप्त करती हूँ। वीडियो पसंद आई हो तो आप मुझे लाइक करिए, इस चैनल से पहली बार जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में कोई बात पूछनी हो तो हमें ज़रूर बताइए। प्लीज़ अपना बहुत ख्याल रखिए। Please take care, good bye and bye bye.